Hello friends, welcome back to another new video. तो फाइनली गाइस, इंजीनियरिंग के कैप राउंड 1 के ऑप्शन फॉर्म फिलिंग प्रोसेस जो है वो अब शुरू हो चुकी है और इस वीडियो में गाइस मैं आपको डिटेल में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि कैसे आपको कैप राउंड 1 के लिए अपना जो ऑप्शन फॉर्म है वो फिल करना है। काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है guys option form filling process में, तो ये सारी जो चीज़ें है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो पूरा एंड तक देखते रहना और कोई भी जो चीज़ है वो स्किप मत करना, क्योंकि अगर आप स्किप करोगे तो फिर आपको प्रॉब्लम्स आ सकता है फॉर्म फिलिंग प्रोसेस में। ठीक है, तो चलिए गाइस देखते हैं डिटेल में कि कैसे आपको कैप राउंड 1 का जो ऑप्शन फॉर्म है वो फिल करना है। तो ऑप्शन फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आके BE BTech पे जो है वो आपको कर लेना है क्लिक। यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे आ जाओगे। ऑलरेडी रजिस्टर्ड पे क्लिक करके आपको अपना जो एप्लीकेशन आईडी और जो पासवर्ड है वो फिल कर देना है। लॉगिन करते ही आपके सामने कुछ ऐसा जो इंटरफेस है वो आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे fill and edit option form का जो ऑप्शन है वो अब आ रहा है, मीन्स अभी हम अपना जो ऑप्शन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। स्टार्टिंग में incomplete option form for cap round 1 ऐसा शो हो रहा होगा और यहाँ पे आपको रेड में सारी जो इंस्ट्रक्शंस है वो दी होगी। ठीक है, तो इन सभी इंस्ट्रक्शंस को जो है वो सही से पढ़ लेना। और एक सबसे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है यहाँ पे कि आप मैक्सिमम 300 चॉइसेस जो है कॉलेजेस की वो फिल कर सकते हो। ठीक है, तो 300 ऑप्शंस तक आप जो है वो यहाँ पे डाल सकते हो। और एक बार अगर आप सबमिट कर दोगे तो फिर सबमिट करने के बाद आप अपना जो ऑप्शन फॉर्म है वो एडिट नहीं कर पाओगे। तो सबमिट करने के पहले जितनी देर देखना है देख लेना और फिर उसके बाद सबमिट करना, ताकि आगे जाके कोई चेंज ना करना पड़े। फिर कैप राउंड 2 में आप जो चेंजेस करना है वो आप कर पाओगे, बट फर्स्ट राउंड में अगर आप सबमिट करते हो तो उसके बाद आप चेंज नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आपको क्लिक कर लेना है proceed to fill option form पे। Proceed to fill option form पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे कुल मिला के जो 4 स्टेप्स है वो हमें कंप्लीट करना है और अपना जो ऑप्शन फॉर्म है वो कम्प्लीटली फिल कर देना है। इन 4 स्टेप में से सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है short list your options, second step है set your preferences, third step है option form summary and fourth step है कंफर्म your option form. साथ ही में यहाँ पे एक personal information and important instruction का जो टैब है वो दिया है, इस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे सारी जो डिटेल्स है वो देखने को मिल जाएगी। शॉर्ट फॉर्म का फुल फॉर्म क्या होता है ये है, जैसे SL का स्टेट लेवल होता है, HU का home university, OHU other than home university, TFWS का यहाँ पे दिया हुआ है, कोकन रीजन का कैसा यहाँ पे रहेगा, TFWS, सारी जो चीज़ है वो यहाँ पे दी हुई है। FT only for female, TFWS, ये सारे जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये भी आप एक बार अच्छे से चेक कर लेना। ठीक है, अब देखते हैं कहीं कैसे हम शॉर्टलिस्ट जो है वो कॉलेजेस कर सकते हैं। कॉलेजेस को शॉर्टलिस्ट करने के लिए यहाँ पे मल्टीपल जो फिल्टर्स है वो दिए हैं, जिससे और भी इजी हो जाता है कॉलेजेस के शॉर्टलिस्ट करना। ठीक है, सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पे सिलेक्ट कोर्स नेम। ठीक है, कौन से कोर्सेज के आपको सिलेक्ट करना है वो यहाँ पे हमें सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे जितनी भी इंजीनियरिंग में ब्रांच एग्जिस्ट करती है वो सारी जो ब्रांचेस है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। सपोज़ अगर आपको कंप्यूटर से रिलेटेड ब्रांचेस में एडमिशन लेना है या फिर कंप्यूटर इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना है या फिर कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में लेना है तो वो ऑप्शन यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो। अब देखो इसमें एक ट्विस्ट है कि कुछ यूनिवर्सिटी में कंप्यूटर इंजीनियरिंग है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो कुछ यूनिवर्सिटीज़ में कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग है, कहीं पे कंप्यूटर टेक्नोलॉजी है। तो आपको ये देखना है कि स्पेसिफिक कॉलेजेस में कौन सी ब्रांच है, ठीक है, उसका जो पूरा नाम है वो देखना, तभी आपको यहाँ पे फिर जो बाकी के ऑप्शंस है वो आएंगे। अभी मुझे पुणे के रीजन्स के जो कॉलेजेस है वो देखना है, तो पुणे के रीजन में मेनली जो कंप्यूटर की ब्रांच है उसका नाम है कंप्यूटर इंजीनियरिंग, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कंप्यूटर इंजीनियरिंग सिलेक्ट कर लेता हूँ। ऐसे ही आपको जो भी ब्रांच चाहिए होगी वो आप सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। यूनिवर्सिटी में मैं ऑल पे भी रख सकता हूँ या फिर मुझे स्पेसिफिक अगर पुणे यूनिवर्सिटी का ही देखना है तो मैं पुणे यूनिवर्सिटी रख सकता हूँ। अगर मैं ऑल पे रख के सर्च करता हूँ तो जितने भी महाराष्ट्र में कॉलेजेस है जहाँ पे कंप्यूटर इंजीनियरिंग ब्रांच होगी उन सभी कॉलेजेस के जो ऑप्शन है वो मेरे सामने आ जाएंगे। बट मुझे पुणे यूनिवर्सिटी का ही देखना है तो मैं यहाँ पे यूनिवर्सिटी स्पेसिफाइड कर दूँगा। अब पुणे यूनिवर्सिटी के रीजन में कुछ डिस्ट्रिक्ट आती है जैसे नासिक, पुणे और अहमदनगर। तो इनमें से कौन से डिस्ट्रिक्ट में आपको देखना है कॉलेज वो यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको तीनों में से तीनों डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन चाहिए तो आप ऑल पे रख सकते हो, बट मुझे पुणे का ही चाहिए तो मैं पुणे पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। फिर यहाँ पे है सिलेक्ट इंस्टीट्यूट स्टेटस। अगर स्टेटस में आपको कुछ स्पेसिफिक चाहिए कि बस आपको गवर्नमेंट ऑप्शन ही आना चाहिए या फिर यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट ही आना चाहिए या फिर डीम्ड यूनिवर्सिटी आना चाहिए तो ये आप कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे ऑल पे रखता हूँ ताकि मुझे सारे जो ऑप्शन है वो देखने को मिल जाए। फिर है सिलेक्ट इंस्टीट्यूट ऑटोनॉमी स्टेटस। अगर आपको बस ऑटोनॉमस कॉलेजेस ही शॉर्टलिस्ट करना है तो आप ऑटोनॉमस पे क्लिक कर सकते हो, नॉन ऑटोनॉमस चाहिए तो नॉन ऑटोनॉमस, बट मैं इसको ऑल पे रखता हूँ ताकि मुझे सारे जो ऑप्शन है वो देखने को मिले। माइनॉरिटी कॉलेजेस के ही अगर आपको ऑप्शन चाहिए होगे तो आप इनमें से कोई भी जो माइनॉरिटी आपको चाहिए होगी उस पर सिलेक्ट करके क्लिक कर सकते हो, तो आपको बस माइनॉरिटी के जो ऑप्शन है वो शो किए जाएंगे। और अगर आपने TFWS yes किया होगा तो यहाँ पे येस का ऑप्शन आएगा, अगर आपने नो किया होगा तो पहले से यहाँ पे जो है वो नो का ऑप्शन रहेगा, ठीक है। तो मुझे जैसे फिल्टर्स चाहिए थे वैसे डाल दिए और अब सर्च इंस्टीट्यूट पे मैं कर देता हूँ क्लिक। इस पर क्लिक करते ही जैसे मैंने फिल्टर्स डाले हैं उससे रिलेटेड जितने भी पुणे के अंदर ऑप्शंस होंगे जहाँ पे कंप्यूटर इंजीनियरिंग की ब्रांच अवेलेबल होगी वो सारे जो ऑप्शंस है वो मेरे सामने आ जाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हो सारे ऑप्शंस यहाँ पे आ चुके हैं, ओके। तो अब इसमें से मुझे जो है वो अपने कॉलेजेस शॉर्ट लिस्ट करना है, ठीक है। अब शॉर्ट लिस्ट करने के लिए गाइस सबसे पहले तो आपको अपनी जो लिस्ट है वो बनानी होगी। लिस्ट अच्छे से बनाना ताकि आपको शॉर्ट लिस्ट करते टाइम कोई भी प्रॉब्लम ना आए। और जैसे मैंने बोला कि ब्रांच सही से डालना तभी आपको ये जो ऑप्शन है वो देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो कंप्यूटर इंजीनियरिंग में इतने सारे कॉलेजेस के ऑप्शन है। तो अब जैसे मैंने लिस्ट बनाई होगी उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे जो कॉलेजेस है वो सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। अभी मैं आपको एग्जाम्पल देने के लिए रैंडमली जो कॉलेजेस है वो सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसे ही कॉपी मत करना, आपकी जैसे लिस्ट होगी वैसे आपको जो है वो कॉलेजेस यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है।
तो मैं यहाँ पे कुछ जो अच्छे अच्छे कॉलेजेस है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे पिंपरी चिंचवड हो गया, सिंहगढ़ वड़गांव हो गया। यहाँ पे मुझे TFWS का ऑप्शन नहीं आ रहा है क्योंकि मैंने TFWS no किया है। अगर आप TFWS yes करोगे तो आपको हर कॉलेज के ब्रांच के नीचे एक T वाला जो चॉइस कोड है वो देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप TFWS के लिए अप्लाई करते हो तो वो ऑप्शन पे भी आप क्लिक कर सकते हो, ठीक है। और फिर मैं 2-3 कॉलेजेस यहाँ पे और डाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कुल मिला के 5-6 कॉलेजेस डाल दिए, ठीक है। तो आपको जितने चाहिए होंगे उतने कॉलेजेस आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, ठीक है। अब ऐड करने के लिए पहले सिलेक्ट कर लेना है और नीचे एक ऑप्शन रहेगा ग्रीन कलर का ऐड सिलेक्टेड ऑप्शंस, इस पर आपको कर देना है क्लिक। इस पर क्लिक करते जितने भी कॉलेजेस आपने सिलेक्ट किए होंगे वो आपको डाउन साइड में यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। साथ ही में यहाँ पे होम यूनिवर्सिटी है, स्टेट लेवल कट ऑफ है, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। अगर आपको इस लिस्ट में और कुछ कॉलेजेस ऐड करना है, सपोज़ मुझे पुणे के भी कॉलेजेस कुछ चाहिए और मुझे ऐसा भी लगता है कि यार नागपुर के भी कॉलेजेस अगर मुझे मिल जाए तो अच्छा रहेगा। तब नागपुर में जो कंप्यूटर के ब्रांच का नाम है वो I think computer science and engineering है मेनली, ठीक है। तो यहाँ पे मैं चेंज कर देता हूँ, यहाँ पे मैं नागपुर यूनिवर्सिटी कर देता हूँ और डिस्ट्रिक्ट में नागपुर में वर्धा नागपुर और भंडारा आता है तो मैं नागपुर करता हूँ और सर्च करता हूँ, ठीक है। तो जैसे मैंने सर्च किया तो मुझे नागपुर के कॉलेजेस के जो ऑप्शंस है वो यहाँ पे मिल चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ से मुझे जो भी अच्छा कॉलेज लगता होगा नागपुर का उसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। जैसे गवर्नमेंट कॉलेज हो गया, रामदेव बाबा हो गया, रायसुनी हो गया, ठीक है। तो इनको सिलेक्ट कर दिया और अगर मुझे इनको ऐड करना है तो ऊपर ही अभी ऑप्शन आ जाता है ऐड सिलेक्टेड ऑप्शंस, इनको भी मैंने ऐड कर दिया, ठीक है। तो ये अभी हम नीचे हमें देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो पहले हमने पुणे के कॉलेजेस ऐड किए और फिर नागपुर के कॉलेजेस ऐड किए, ठीक है। तो आपके लिस्ट में जितने भी कॉलेजेस होंगे आप पहले ऐड कर दो, बाद में हमें प्रेफरेंस देना है। तो प्रेफरेंस वाइज ऐड नहीं किया स्टार्टिंग में तो चलेगा, क्योंकि सेकंड थर्ड स्टेप में हमें जो प्रेफरेंस है वो सेट करना है। तो फर्स्ट स्टेप में कैसे भी जो कॉलेजेस है वो ऐड कर लो जो भी आपके ऑप्शन लिस्ट में होगी, जो कि आपने बनाई होगी, ठीक है। तो मैंने कुछ पुणे के कॉलेजेस और कुछ नागपुर के कॉलेजेस यहाँ पर डाल दिए, ठीक है। और अब मुझे लगता है कि सफिशियंट है, इसमें मेरे को कॉलेज मिल सकता है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि यार गलती से मैंने ये कॉलेज एक्स्ट्रा ऐड कर दिया, ठीक है, या फिर मुझे ये लग नहीं सकता, या फिर इसका बहुत ही कम कट ऑफ है कि लग ही जाएगा, तो मैं उस कॉलेज को जो है वो हटा दूंगा। हटाने के लिए यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना है, डिलीट सिलेक्टेड ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो वो जो ऑप्शन है वो आपका डिलीट हो जाएगा। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, सारी चीज़ें यहाँ पे ही लिखी है, आपको बस फॉलो करना है और आपका फॉर्म ईजिली फिल हो जाएगा, ठीक है। इतने ऑप्शन सिलेक्ट करने के बाद मुझे करना है सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक, ठीक है। सेव एंड प्रोसीड पे जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो मैं सेकंड स्टेप पे आ जाऊंगा और ये one of the most important step है पूरे ऑप्शन फॉर्म फिलिंग प्रोसेस की, जो कि है सेट your preference, ठीक है। अब प्रेफरेंस सेट करते टाइम मैं तो यही देखता हूँ कि किसका कट ऑफ हाई है, ठीक है। और कुछ कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पे गलती कर देते हैं कि जो लोअर कट ऑफ वाले कॉलेज है वो ऊपर रख देते हैं, हायर वाले नीचे रखते हैं, तो फिर इससे आपको अच्छे कॉलेज लगने के जो चांसेस है वो काफ़ी कम रहते हैं, ठीक है।
हम लाइव स्ट्रीम भी करेंगे, उसमें भी देखेंगे कि कैसे आपको प्रेफरेंस देना चाहिए, ठीक है। तो आपने जो भी लिस्ट बनाई होगी उसके अकॉर्डिंग आपको जो है वो प्रेफरेंस दे देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे प्रेफरेंस देता हूँ। प्रेफरेंस देने के लिए जिस भी बॉक्स पे आप फर्स्ट क्लिक करोगे उसको फर्स्ट प्रेफरेंस मिलेगा, ठीक है। जैसे मैंने पिंपरी चिंचवड़ पे फर्स्ट क्लिक किया तो यहाँ पे उसके सामने 1 आ गया, ठीक है। फिर मैं यहाँ पे गवर्नमेंट नागपुर पे क्लिक करता हूँ या फिर रामदेव बाबा पे क्लिक करता हूँ तो ये सेकंड आ गया, फिर ये थर्ड आ गया। ऐसे करते करते आपको जैसे जिसको प्रेफरेंस देना है उस पर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे रैंडमली क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसे मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है। क्लिक करने के बाद जब आप सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करोगे तो आपको ये सारे जो कॉलेजेस है वो प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग अरेंज हुए हुए जो है वो देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको लगता है कि यार गलती से गलत प्रेफरेंस दे दिया तो आप क्या कर सकते हो, रीसेट my preference कर सकते हो। तो आपका पूरा जो प्रेफरेंस है वो इरेज हो जाएगा और फिर से आप जो प्रेफरेंस है वो दे सकते हो, ठीक है। तो फिर वापस आपको जैसे प्रेफरेंस देना है रैंडमली, वैसे अभी तो मैं रैंडमली दे रहा हूँ, आपको जैसे देना है वैसे आप जो है वो दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे प्रेफरेंस देने के बाद फिर आपको सेव एंड प्रोसीड पे जो है वो क्लिक कर देना है। सेव एंड प्रोसीड पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको पूरा जो ऑप्शन फॉर्म में जो भी कॉलेजेस के आपने नाम डाले होंगे वो जैसे आपने प्रेफरेंस दिया होगा उस टाइप से आपको जो है वो अरेंज हुए देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद अगर आपको और कोई कॉलेजेस को ऐड करना है या फिर कम करना है या फिर बढ़ाना है तो वहाँ भी आपको इंसर्ट का जो ऑप्शन है वो मिल जाएगा, वहाँ पे आप इंसर्ट कर सकते हो। और उसके बाद आपको सेव एंड प्रोसीड करके कंफर्म your option form पे जो है वो क्लिक करना है। वहाँ पे आपको एक OTP डालना होगा और OTP डाल के आपको कंफर्म करके आपको अपना जो ऑप्शन फॉर्म है वो सबमिट करना होगा, ठीक है। मैं आगे नहीं जा रहा हूँ क्योंकि ये स्टूडेंट का है तो स्टूडेंट का अभी तक मेरे पास प्रेफरेंस आने का है, जब आएगा तो मैं इसका भर दूंगा और हम लाइव स्ट्रीम में वो जो है वो देख लेंगे। बस मुझे आपको समझाना था कि कैसे आप शॉर्टलिस्ट कर सकते हो और कैसे प्रेफरेंस दे सकते हो। सेकंड थर्ड स्टेप में बहुत ईजी है, सेव एंड प्रोसीड कर देना, पूरा लिस्ट देखने को मिल जाएगा और कंफर्म करने के लिए OTP डाल के आपको जो प्रेफरेंस है वो सबमिट कर देना है, ठीक है। उसका प्रिंट भी निकाल सकते हो। अगर आपको सेकंड स्टेप से फर्स्ट स्टेप में जाना है तो फर्स्ट स्टेप पे क्लिक कर लेना, वापस कुछ शॉर्ट लिस्ट वगैरह करना है तो वो भी आप कर सकते हो, ठीक है। सिंपल प्रोसेस है, ज़्यादा इसको कॉम्प्लेक्स नहीं करना है। जो लिस्ट है उसको सारी लिस्ट को ऐड कर देना है पहले आपकी जो भी लिस्ट बनाई होगी। सेकंड में फिर आपको उनको जो प्रेफरेंस है वो देना है। थर्ड में आपको पूरी समरी देखने को मिलेगी कैसे आपने प्रेफरेंस दिया है, जैसे आपने प्रेफरेंस दिया वैसे पूरी लिस्ट देखने को मिलेगी। और फोर्थ ऑप्शन में कंफर्म कर लेना है, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं ज़रूर ट्राई करूँगा कि आपके सारे जो डाउट्स है वो क्लियर कर दूँ। और स्ट्रीम भी ज़रूर देखना, उसमें मैं आपको ऑप्शन फॉर्म से रिलेटेड काफ़ी सारी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो बताने वाला हूँ, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही गाइस, होप सो आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। और ऐसे वीडियोस के लिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से दबा देना ताकि आपको टाइम टू टाइम सारे जो अपडेट्स है वो मिलते रहे।